नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari channel में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, सेवा में सचिव बिहार लोक सेवा आयोग पटना को यह पत्र जो है वो भेजा गया है कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव की तरफ से। शिक्षा विभाग बिहार के अधीन विज्ञापन संख्या सत्ताईस ऑब्लिक दो हज़ार तेईस टी आर ई टू के अंतर्गत विद्यालय अध्यापक के पदों पर नियुक्ति हेतु पूरक परीक्षा फल के संबंध में आपका पत्रांक इतना यहाँ पर दिया गया है पच्चीस एक दो हज़ार चौबीस। महाशय उपर्युक्त विषयक प्रासंगिक पत्र के आलोक में निर्देशानुसार कहना है कि आयोग द्वारा यह सूचित किया गया है कि उनके शिकायत पोर्टल पर कतिपय शिकायतों को सही पाया गया है। चूँकि ये शिकायतें मूल परीक्षा फल का अंश है, अतः इनका परीक्षा फल घोषित किया जा रहा है। इस संबंध में उक्त पत्र में परीक्षा फल घोषित करने की कोई तिथि अथवा समय निर्धारित नहीं किया गया है। इस संबंध में यह भी उल्लेखनीय है कि टी आर ई टू के आधार पर आयोग से प्राप्त अनुशंसा एवं टी आर ई वन की पूरक अनुशंसा के आलोक में नियुक्ति एवं पदस्थापन की कार्रवाई इकतीस एक दो हज़ार चौबीस तक पूरी पूरी की जा रही है। ऐसी स्थिति में यह आवश्यक है कि आयोग ने अपने प्रासंगिक पत्र के आलोक में जो परीक्षा फल घोषित करने की सूचना दी है वह परीक्षा फल उनतीस एक दो हज़ार चौबीस तक अनिवार्य रूप से उपलब्ध करा दी जाए ताकि नियुक्ति की प्रक्रिया ससमय पूर्ण किया जा सके। तो यहाँ पर विद्यालय आवंटन की बात इकतीस जनवरी कही जा रही है। ये बड़ी अपडेट। सबसे महत्वपूर्ण यहाँ पर यह है कि पूरक परिणाम, पूरक परिणाम जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। शिक्षा विभाग बिहार के अधीन विज्ञापन संख्या सत्ताईस ऑब्लिक टी आर ई टू के अंतर्गत विद्यालय अध्यापक के पदों पर नियुक्ति हेतु पूरक परीक्षा फल के संबंध में यहाँ पर कहा गया है। तो देखिए क्या होता है, यहाँ पर पूरक रिजल्ट जो है वो दिया जाएगा, किसी भी हालत में दिया जाएगा। और यहाँ पर इन्होंने स्पष्ट रूप से कह दिया है कि टी आर ई टू के आधार पर आयोग से प्राप्त अनुशंसा एवं टी आर ई वन की पूरक अनुशंसा के आलोक में नियुक्ति एवं पदस्थापन की कार्रवाई इकतीस एक दो हज़ार चौबीस तक पूरी की जा रही है। ऐसी स्थिति में यह आवश्यक है कि आयोग ने अपने प्रासंगिक पत्र के आलोक में जो परीक्षा फल घोषित करने की सूचना दी है वह परीक्षा फल उनतीस एक दो हज़ार चौबीस तक अनिवार्य रूप से उपलब्ध करा दी जाए ताकि नियुक्ति की प्रक्रिया ससमय पूर्ण की जा सके। तो मैं यहाँ पे निवेदन करूंगा कि भाई टी आर ई टू का परीक्षा फल जो है वो जल्द से जल्द प्रकाशित किया जाए, यानी कि टी आर ई टू का पूरक परीक्षा फल आयोग जल्द से जल्द प्रकाशित करे और जो भी साथी हमारे पूरक परिणाम से वंचित है उनको खुशखबरी मिले, क्योंकि बहुत सारी सीट है, पंद्रह हज़ार के लगभग सीट है। और विद्यालय पदस्थापन को लेकर भी इसमें बड़ी अपडेट है कि इकतीस जनवरी तक क्या जाना है। देखिए क्या सब होता है। आप बने रहिए all TET taiyari चैनल के साथ। पल पल के अपडेट आप सभी को देता हूं, देता रहूंगा, विश्वास दिलाता हूं। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। सो धन्यवाद साथियों।